हेलो friends, कैसे हैं आप लोग? आज बहुत दिनों बाद आपसे मिलने का अवसर मिला है। friends, आज के वीडियो में आपके लिए एक ऐसा टॉपिक लेकर आया हूँ जो हमें इंस्टॉलेशन लाइन के लिए, जो हमारे भाई लोग इंस्टॉलेशन लाइन से इंस्टॉल करते हैं ऑडियो प्रोडक्ट्स, उनको कहीं कोई परेशानी आती है कुछ चीज़ों में, speaker को amplifier से कैसे connect करें, कितने speaker एक amplifier पे चला सकते हैं, कैसे वायरिंग करें, किस तरीके connection करें, ohms क्या होते हैं, impedance क्या होता है, वो समझने में बहुत परेशानी आती। तो आज मैं आपको एक आसान सी भाषा में यही चीज़ समझाने के लिए आया हूँ। तो आज के टॉपिक में आपको बताऊंगा speaker में जो हमारे नॉमिनल impedance दिए जाते हैं 4 ओम 8 ओम, और हमारे amplifier में जो 4 ओम 8 ओम पे 500 वाट 200 वाट जो वाटेज शो की जाती है, वो किस तरीके से हम एक speaker को और एक amplifier को आपस में connect करके एक अच्छा ऑडियो जनरेट कर सकते हैं, साउंड जनरेट कर सकते हैं, उसी के बारे में मैं आपसे बात करूंगा। तो वीडियो आप पूरा देखिएगा, और जिन भाई लोगों ने मेरा चैनल लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, आपके आगे आपको और भी ऐसी जानकारी मिलती रहेगी। तो चलिए हम अपने टॉपिक पे आते हैं और बात करते हैं इसके बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं इस टॉपिक में आपसे बात करूंगा, देखिए नॉमिनल impedance की। बहुत लोगों को पता नहीं है होता क्या है नॉमिनल impedance, सॉरी होता क्या है और ये किस तरीके से डिसाइड होता है और ohms क्या है। तो मैं आपको बताता हूँ, एक चीज़ दिखाता हूँ। ये हमारा JBL का कंट्रोल 28 का ब्रोशर है, देखिए आप। अब इसमें मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ इसके स्पेसिफिकेशंस में। यहाँ आप देखेंगे ये नॉमिनल impedance 8 ohms दिया हुआ है। अब ये बहुत लोगों को नहीं पता, नॉमिनल ohms सब जानते हैं, 8 ओम का speaker है, 4 ओम का speaker है। बहुत लोगों ने वीडियो भी इसके बारे में बताया, सबने अपने अपने तरीके से बताया है। मैं थोड़ा इसको और खुल के बताता हूँ। नॉमिनल impedance होता क्या है मेन आप ये जान लीजिए, तो आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। नॉमिनल impedance दोस्तों कोई एक कंपोनेंट या कुछ नहीं होता है, ये नॉर्मल एक आपका जो भी आपके स्पीकर्स में आपका रेजिस्टेंस आता है, रेजिस्टेंस को मैं बता दूं हिंदी में प्रतिरोध कहते हैं, रुकावट कहते हैं। जो आपके सर्किट में, जो पूरे सर्किट में रेजिस्टेंस आता है, उस टोटल सर्किट के रेजिस्टेंस को हम impedance कहते हैं, जिसमें आपका इंडक्टर, कैपेसिटर और आपका, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये है हमारा नेटवर्क प्लेट, एक तरह से ये हमारा एक सर्किट है, देखिए आप, और ये हमारा नेटवर्क प्लेट है जिसमें आपको कैपेसिटर, इंडक्टर और रजिस्टर तीनों कंपोनेंट दिखेंगे, और साथ में आपको इसमें और भी कंपोनेंट दिखेंगे। आपको इसमें क्रॉसओवर नेटवर्क भी दिखेगा जो हमारे high frequency, low frequency, mid frequency को एक अच्छे से सेपरेट करके speaker में एक अच्छा साउंड आपको speaker से देता है। तो ये हमारा है impedance. Impedance इसी पे हम एक तरह से जो हमारा impedance होता है उसका जो एसआई यूनिट है, जिस यूनिट पे हम उसको नापते हैं उसको हम ohms कहते हैं। ohms जो है वो हमारा चार ओम 8 ओम, मैं बता दूं ohms जितना कम होगा उतना ही ज़्यादा हमारे amplifier पे लोड बढ़ेगा, और ohms जितना ज़्यादा होगा उतना ही लोड हमारे speaker पे भी कम पड़ेगा, speaker भी जो है डेंजर जोन से बाहर रहेगा और amplifier भी डेंजर जोन से बाहर रहेगा। जैसा सब जानते हैं speaker हमारे नॉर्मली हम 4 ओम और 8 ओम पे ही चलाते हैं। जैसा मैं कह रहा था हम नापते हैं, तो हम मैं आपको बताता हूँ हमारे speaker की जो कॉइल है वो कॉइल की मोटाई, उस कॉइल की मोटाई जितनी ज़्यादा होगी, लंबाई जितनी कम होगी, speaker का हमारे ohms जो है उतना ही कम होगा। मतलब अगर हमारे speaker की आप सपोज़ कीजिए मोटाई के हिसाब से मैं मानूँ आपका, जैसे सपोज़ कीजिए एक 8 ओम का speaker है, जैसे हमारा ये JBL का है कंट्रोल 28, ठीक है, ये हमारा देखिए 8 ओम का speaker है ये, ठीक है, ये 8 ओम का speaker है। अब ये 8 ओम के speaker में इसमें इसके speaker ये है, इसका speaker देखिए ड्राइवर है, इसके अंदर जो कॉइल लगी है वो कॉइल हम ऐसे दो speaker, दो कंट्रोल 28 8 8 ओम के दो speaker को जब हम parallel वायरिंग में करते हैं तो वो हमारा 4 ओम पे आ जाता है। 4 ओम पे क्यों आता है? क्योंकि हमारे speaker के जो हम दो speaker को हम parallel करते हैं तो हमारी जो कॉइल है speaker की उसकी मोटाई जो है वो डबल हो जाती है। तो यहाँ सीधा सीधा मतलब ये है कि हमारे speaker की जो कॉइल है उसकी मोटाई जितनी ज़्यादा होगी उसके ohms उतने घटेंगे और speaker amplifier जो है हमारा उस पर लोड उतना ज़्यादा पड़ेगा। इसका मतलब ये है जब हम आठ आठ speaker के आठ आठ ओम के दो speaker को हम parallel में से connect करते हैं तो वो 4 ओम बन जाता है और 4 ओम पे फिर वो कॉइल जो है उसकी मोटाई डबल हो जाती है। तो हमारा डायरेक्ट वो 8 ओम से 4 ओम पे आता है, 4 ओम पे हमारा 8 ओम से ज़्यादा लोड पड़ता है। ये भी आप जानते होंगे, नहीं जानते तो आज आपको पता लग गया। और वीडियो आप देखते रहिए, मैं आपको आगे और इंटरेस्टिंग चीज़ें बताऊंगा इसके बारे में। अब जैसे मैं आपको एक कॉइल दिखाता हूँ एग्जाम्पल के तौर पे, ये देखिए ये है हमारी कॉइल और इस पर हमारी कॉपर की वायर लगी हुई है, देख रहे हैं आप। और एक ये हमारी कॉइल है, इस पर हमारी कॉपर की वायर डली। ये कॉइल देखिए और ये कॉइल देखिए, ये मोटी है ये पतली है, तो इससे साफ पता लगता है ये कॉइल जो है आपकी मोटी है तो ये आपकी इससे ज़्यादा जो है लोड उठाए, लोड इस पे लेना पड़ेगा amplifier को चलाने के लिए, amplifier पर लोड इस पे ज़्यादा आएगा ऐसी कॉइल अगर speaker में होगी, इस कॉइल के speaker जो भी होंगे जिसमें लगेगा ये। और ऐसा जो कॉइल होगा उसमें आप सिंपली आप देखिए ये हल्का लो कॉइल है तो इसमें आपको साफ पता लग रहा है इस पर आपको amplifier से ज़्यादा लोड उठाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा।
एक चीज़ मैं आपको और दिखाता हूँ, थोड़ा और एक एग्जांपल देता हूँ, एक लाइव आपको दिखाता हूँ। आप देखिए, ये है हमारा crown का एक्सलेस 2002। ये हमारा दो चैनल का एम्पलीफायर है। अब मैं आपको इसकी दिखाता हूँ ohms, आपको मैं इसका वो दिखाता हूँ कितने ओम पे कितना देता है। ये हमारा एक्सलेस 2002 है और यहाँ देखिए ये 4 ओम पे 650 वाट पर चैनल देता है ये आपको। ये एम्पलीफायर आपको सपोज़ कीजिए 1300 वाट का एम्पलीफायर है जो 650 वाट पर चैनल 4 ओम पे आपको देता है। अब मुझे सपोज़ कीजिए मेरे को ये speaker अपने कंट्रोल 28, ये मुझे 8 ओम के speaker को मुझे चलाना है इन पे, 4 speaker मुझे चलाने हैं इन पर, तो मैं कैसे चलाऊंगा मैं आपको अभी बताता हूँ। अगर आप इनको parallel में करते हैं, मैं एक आपको डायग्राम के थ्रू एक बताता हूँ मैं आपको एक। दोस्तों देखिए, ये सपोज़ कीजिए हमारा ये, ये हमारे 4 ड्राइवर हैं, speaker हैं, ये 4 speaker हैं हमारे, ये 8 ohms के speaker हैं हमारे चारों, ठीक है। ये हमारा amplifier है एक्सलेस 2002 crown का, जो हमें 4 ओम पर ये बताता है कि 650 वाट तक का लोड ये पर चैनल पे 4 ओम पे ले लेगा। अब हमें ये 4 speaker, ये 100 वाट का एक speaker है हमारा, ठीक है, तो 400 वाट हो गया। अब हमें ये 4 speaker इस एक एम्प पे हमें चलाना है, तो हम कैसे करेंगे इसकी वायरिंग, तो मैं आपको वायरिंग इसकी बता दूं। सपोज़ कीजिए ये हमारे आठ, सपोज़ क्या कीजिए आठ आठ ओम के ही speaker हैं, तो मैंने सपोज़ कीजिए इसको, ये इसकी वायर गई, ये प्लस ये माइनस, ये इस speaker की वायर है, ये प्लस ये माइनस। तो हम इसको parallel में भी कर सकते हैं दोस्तों। सबसे आसान तरीका इसमें parallel का है, parallel में बहुत आसानी से हो जाएगा। प्लस को प्लस से कर दीजिए, माइनस को माइनस से कर दीजिए। यहाँ इस speaker का प्लस माइनस प्लस माइनस, इसके speaker को प्लस कर दीजिए, इसके speaker के प्लस को speaker 4 के प्लस से कर दीजिए, speaker 3 के माइनस को speaker 4 के माइनस से कर दीजिए। और ये amplifier में जाके आप दो speaker को एक चैनल पे, दो speaker को एक चैनल पे आप connect कर दीजिए। आपका सिंपली जो है parallel, इसको हम कहते हैं parallel, जो आपका 4 ओम पे जाके सेट हो जाएगा। 4 ओम पे आपके 200-200 वाट यहाँ देगा, 650 वाट का एम्प है, तो आपके speaker पे भी ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा, amplifier पे भी ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा, आपका सेफ जोन में रहेगा। आपको सिर्फ इसमें आपकी ट्यूनिंग सेट करनी पड़ेगी क्रॉसओवर वगैरह के थ्रू।
अब यहाँ पे एक चीज़ मैं देखता हूँ, आपको एक series की वायरिंग बताता हूँ मैं आपको, वहाँ कैसे हम ohms को मैनेज करते हैं एम्पलीफायर से। सपोज़ कीजिए ये हमारे, यहाँ पे मैंने एक डायग्राम बनाया, ये हमारा एम्पलीफायर है crown का एक्सलेस 2002, जो 4 ओम पे हमें 650 वाट का लोड देता है speaker चलाने के लिए। दो चैनल का है तो पर चैनल 650 वाट देता है। यहाँ मैंने हमारा एक JBL का कंट्रोल वन प्रो speaker आता है, या कोई भी speaker ले लीजिए, सपोज़ कीजिए वो 4 ओम का speaker है और हमें वो 8 speaker एक एम्प पे इस पे चलाने हैं, तो हम किस तरीके से चलाएंगे या कैसी हमारे connection रहेगा जो सेटिस्फाइंग भी हो और सेफ भी हो, तो मैं आपको बताता हूँ। अभी देखिए आप, ये हमारा हो गया प्लस, ये हमारा speaker 1 का हो गया माइनस, यहाँ हमारा ये हो गया प्लस, speaker 2 का ये माइनस। उसी तरीके से हम यहाँ भी प्लस माइनस कर लेते हैं। दोस्तों ध्यान से देखना, आपको समझ में आएगा, बहुत ही आसान, कितनी आसान है, मैंने भी ऐसे ही सीखा था। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 4 ओम का speaker है, ये हमें 100 वाट देता है पावर, 4 ओम पे कंटिन्यू पावर इसकी 100 वाट है। तो हम इसको कैसे करेंगे आप, आप देखिए, हम यहाँ से इसका माइनस लेंगे, speaker 2 का माइनस हमने लिया यहाँ पे, और speaker 1 के माइन प्लस से हमने connect करके इसको series में कर दिया। उसी तरीके से हमने speaker 4 का माइनस लिया, speaker 3 के प्लस से connect करके series में कर दिया। उसी तरीके से हमने speaker 6 का माइनस लिया, speaker 5 के प्लस से connect करके series में कर दिया। सेम उसी तरह हम इसमें भी करेंगे, माइनस लेंगे 8 का, प्लस लेंगे 7 का, और ये series में हमारे चारों आठ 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 ओम पे हो गए। अब 8 ओम पे हम इसको, अब आगे हम क्या करेंगे, आगे हम इसको करेंगे parallel में। तो देखिए parallel में करने के बाद कैसे हम इसको connect करेंगे amplifier से। तो देखिए आप, हमने क्या किया, speaker 1 के माइनस को यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, ये माइनस है, speaker 1 के माइनस को हमने speaker 3 के माइनस से connect कर दिया केबल को। उसी तरह हमने speaker 2 के प्लस को speaker 4 के प्लस से कर दिया। तो ये हमारा हो गया series में, पहले 8 था, series में किया 8, फिर हमने इसको parallel में किया, ये हो गया 4 ओम पे, हमारे 4 speaker 4 ओम पे हो गए। उसी तरीके से हमने speaker 5 के माइनस को लिया, speaker 7 के माइनस से connect कर दिया, और speaker 6 के प्लस को लिया, speaker 8 के प्लस को connect करके parallel में कर दिया। अब ये हमारी ये 4 speaker की, इन चारों की और इन चारों की, ये हमारे हो गए चार ओम पे। दोस्तों मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, कहीं-कहीं ऐसी सोल्यूशन आ जाती है, क्लाइंट के पास बजट नहीं होता और हमें कुछ ऐसा सोल्यूशन देना होता है जो सेफ भी हो, अच्छा भी चले, तो उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ मैं आपको। ये याद रखिए, ये आपके बड़े dj speaker में काम नहीं आते हैं ऐसे सॉल्यूशन, वहाँ आपको एक पैरेलल वायरिंग के थ्रू ही चलेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। ये आपको इंस्टॉलेशन में ही आपके टेक्निकल चीज़ें आती हैं ऐसी, जहाँ इंस्टॉलेशन करनी होती है आपको। हम लोग इसी तरीके से करते हैं। तो देखिए आप, ये चार speaker हमारे चार ओम के 400 वाट हो गए, सौ सौ वाट पर speaker है, 400 वाट हो गया ये, ठीक। उसी तरह ये चार हमारे चार हो गए। हमारा एम्पलीफायर दे रहा है हमें 650 वाट चार ओम पर चैनल पे। ये हमारा चैनल वन, ये हमारा चैनल टू। हमने क्या किया, यहाँ से उठाई ये पैरेलल की वायरिंग, दोनों की पैरेलल की वायरिंग उठा के हमने यहाँ से ये देखिए, ये जैसे हमारा ये माइनस वाली ले ली हमने इधर माइनस में, ये प्लस वाली ले ली हमने प्लस में, ठीक है। उसी तरीके से ये हमने यहाँ पे ले ली माइनस वाली चैनल टू में इसकी पाँच छः सात आठ की, और ये प्लस वाली ले ली हमने इसकी पाँच छः सात आठ की। ये हमारा चार ओम पे 650 वाट पर चैनल दे रहे हैं। हम लोड ले रहे हैं इससे चार ओम पे 400 वाट speaker के लिए पर चैनल पे। तो हमारे एक चैनल पे 400 वाट चार speaker, एक चैनल पे 400 वाट चार speaker, ढाई ढाई सौ वाट हमारा एक्स्ट्रा होता है। हमारे आईसी पे भी इससे कोई आपका लोड नहीं पड़ेगा, आईसी भी जलने का कोई ख़तरा नहीं रहेगा और हमारे speaker पे भी कोई लोड ज़्यादा नहीं पड़ेगा, एम्पलीफायर भी सेफ रहेगा। तो ये हमारी एक series parallel में वायरिंग हो जाती है इस तरीके से। अभी आपको समझ में आ गया होगा इससे क्या होगा, आपका लोड भी नहीं पड़ेगा और आपका speaker भी चल जाएगा, आपकी एम्पलीफिकेशन भी बचेगी। कई जगह आपका क्लाइंट का बजट नहीं होता है तो वहाँ पे इस तरीके के सॉल्यूशन हम देते हैं जिससे क्लाइंट भी खुश रहे और उसका सॉल्यूशन भी बन जाए, हमारा भी काम बन जाए। तो दोस्तों ये इस तरीके की वायरिंग होती है नॉर्मली इंस्टॉलेशन में, कहीं भी आप इंस्टॉलेशन करते हैं जिम में या कहीं भी, और impedance किस तरीके से हम लोग सेट करते हैं वो इस तरीके से सेट किया जाता है। तो आपने देखा बहुत इजी है। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा कॉन्टैक्ट है, आप मेरे से पूछ सकते हैं, सिंपली कनेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर पे भी बात कर सकते हैं, आप मैसेज कर सकते हैं यूट्यूब पे। तो जैसा भी आपको समझ में आए आप उस तरीके से आप पूछ सकते हैं। और कहीं आपको कोई प्रॉब्लम आती है इससे रिलेटेड, impedance ओम से रिलेटेड कैसे amplifier match करें, तो आप बिल्कुल मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और मुझे ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा, आपको समझ आया या नहीं समझ आया, ज़रूर मुझे बताइएगा। और वीडियो ज़रूर पूरा देखिएगा और इसका वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट में डालिएगा। और इसी के साथ मैं आपसे अलविदा लेता हूँ। धन्यवाद। आगे मिलते हैं कुछ नए टॉपिक्स के साथ। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे और आशा करता हूँ आप लोग ने वैक्सीनेशन करा लिया है और मास्क लगाएं, दूरी बनाएं, ये ज़रूर याद रखें। धन्यवाद।